हेलो गाइज, एक बार फिर से आप सभी लोगों का स्वागत करता हूं। क्या आपको पता है CoviSelf क्या है? जिन लोगों को नहीं पता तो मैं आपको बता दूं कि ये एक ऐसा किट है जिसकी मदद से आप कोरोना का टेस्ट घर पे ही कर सकते हैं, और वो भी खुद। जी हाँ दोस्तों, आपको मैं बता दूं कि इस किट को मंजूरी मिल गई है। Indian Council of Medical Research ने CoviSelf को लेकर एक एडवाइजरी जारी की है, जिसमें इस किट के इस्तेमाल करने से जुड़ी हुई तमाम गाइडलाइन के बारे में जानकारी दी गई है। तो चलिए मैं आपको बताता हूं कि आखिर में CoviSelf है क्या और इसका इस्तेमाल आप कैसे कर सकते हैं। गाइस, जैसे कि आपको पता है कि देश में कोविड टेस्टिंग से लेकर बहुत सारी दिक्कतें आ रही थी। ऐसे चलकर ICMR ने बुधवार को होम टेस्टिंग किट CoviSelf को मंजूरी दे दी है, जिसके जरिए आप घर पे बैठे खुद ही कोरोना का संक्रमण का टेस्ट कर सकते हैं। इसमें कहा गया है कि CoviSelf का नाम एक antigen test रहेगा, जिसकी जानकारी के हिसाब से CoviSelf एक ऐसा टेस्ट है जिसे रेड कहते हैं। रेड मतलब एक rapid antigen test. तो ICMR ने कुछ गाइडलाइंस के बारे में बताया है जो मैं आपको सबसे पहले बता दूं। ये rapid antigen test उन्हीं लोगों को करना है जिनको कोविड के सिम्टम्स देखने के लिए मिल रहे हैं या फिर किसी लैब द्वारा कोरोना पॉजिटिव व्यक्ति के संपर्क में आए हैं। इसके अलावा इस टेस्टिंग किट का इस्तेमाल बार-बार और बिना सोचे समझे नहीं करना है। जब भी आप इस किट का इस्तेमाल घर पर कर रहे हैं तो इसमें दी गई गाइडलाइन को ध्यानपूर्वक और आवश्यक रूप से पढ़ें। CoviSelf mobile application Google Play Store और एप्पल प्ले स्टोर पर मौजूद है, जिसमें टेस्ट किट को इस्तेमाल करने की संपूर्ण प्रक्रिया के बारे में बताया गया है। इस किट की मदद से आप लोगों ने जिन लोगों का टेस्टिंग किया है उसके बाद आप उस टेस्ट स्ट्रिप की तस्वीर खींच लें और उस तस्वीर को उसी फ़ोन से लें जिससे आपने उस एप्लीकेशन को डाउनलोड और रजिस्टर किया है। ये इसलिए इम्पोर्टेंट है, ऐसा करने से जो डेटा है वो सुरक्षित सर्वर पर चला जाएगा जो ICMR की Covid-19 testing portal पे जुड़ा है, जहां पे आपका डेटा स्टोर हो जाएगा। और आपको बता दूं कि यहां पे आपकी डेटा पूरी तरीके से कॉन्फिडेंशियल रहेगी। CoviSelf test kit की मदद से अगर कोई इंसान पॉजिटिव आता है तो उसे वास्तव में कोविड पॉजिटिव ही माना जाएगा। ऐसे में दोबारा टेस्ट कराने की ज़रूरत नहीं है। पॉजिटिव आने के बाद उन लोगों को होम आइसोलेशन में रखना है। इसके अलावा दोस्तों, ऐसे लोग जिन्हें कोरोना का सिम्टम्स दिख रहा है लेकिन CoviSelf टेस्ट नेगेटिव आया है, उन्हें RT-PCR जांच कराने की सलाह दी जा रही है। ऐसा इसलिए ज़रूरी है क्योंकि माना जा रहा है कि कम वायरस लोड के कारण rapid antigen testing के जरिए कुछ मामलों में ये पूरी तरीके से क्लेरिफिकेशन नहीं हो पा रहा है। दोस्तों, इंडियन गवर्नमेंट आए दिन ऐसे नए नए तरीके लेके आ रही है जिससे लोगों को सहूलियत मिल सके और वो कोविड में ज़्यादा परेशान ना हो पाए। इस तरीके से ICMR ने एक CoviSelf को लॉन्च किया है और इसी तरीके से हो सकता है आने वाले समय में और भी ढेरों सारे कोविड से रिलेटेड नई नई चीज़ें आएँ। तो गाइस, जैसे छोटी सी इन्फॉर्मेशन थी, वीडियो अगर पसंद आया तो ज़्यादातर लोगों को शेयर कीजिएगा और लाइक ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए आपको मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में।